नमस्कार दोस्तों, मैं sonu और आप देख रहे हैं technical sonu tech channel. दोस्तों वीडियो बहुत ज़्यादा यूजफुल आप सभी प्लम्बर के लिए। अभी दोस्तों मैं 50 फीट ऊपर खड़ा हूँ, ठीक है। ग्राउंड फ्लोर से जो ये हाइट है टैंक का 50 फीट ऊपर है। बहुत ही यूजफुल जानकारी मैं आज आपको जा रहा हूँ देने। यहाँ पे दोस्तों प्लम्बर जो है, जो अदर प्लम्बर है, वो किस तरह से गलती किया है मैं आपको बताता हूँ। कस्टमर का कंप्लेन ये है कि 50 फीट के ऊपर से भी नीचे दोस्तों पानी नहीं पहुँच पा रहा है, ठीक है। एयर जा रहा है, बहुत ज़्यादा तगड़ा एयर जा रहा है। मैं देख के आया हूँ, मैं तो खुद परेशान हो गया कि 50 फीट की हाइट से प्रेशर नहीं आ रहा है, ऐसा कैसे हो सकता है, ठीक है। और जबकि ये जो लाइन है डेढ़ इंच का लाइन है, आउटलेट डेढ़ इंच का डाला गया है, देख सकते हैं। तो अभी गलती क्या है मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए ये जो है ये एयर पाइप है, ठीक है। ये स्टार्टिंग में ही जब यहाँ पे टैंक लगा हुआ था तो ये यहाँ पे एयर पाइप इस तरह से दिया गया है, देखिए। और इस एयर पाइप में देखिए मैं क्या किया हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये दो लीटर का थम्सअप वाला बॉटल है। बॉटल को मैं यहाँ पे डाल दिया, ठीक है। बॉटल को इसके अंदर डाला हूँ, डालने का भी रीज़न है, अगर मैं चाहता तो यहाँ पे इंड कैप भी लगा सकता था, ठीक है, लेकिन नहीं लगाया। अब यहाँ पे मैं इसको मैं बॉटल लगा दी हूँ, देखिए थम्सअप वाला बॉटल है। और चलिए मैं आपको दिखाता हूँ दूसरी जगह वो जो प्लम्बर है वो किस तरह से गलती किया हुआ है। जो भी प्रॉब्लम है वो सब एयर पाइप का ही है, उसी की वजह से प्रेशर नीचे नहीं पहुँच पा रहा है। तो अभी यहाँ पे मैं ये थम्सअप वाला बॉटल लगा दिया हूँ। चलिए मैं अब आपको दिखाता हूँ प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होगा, मैं आपको बताऊँगा। ये देखिए ये थम्सअप वाला लाइन नीचे जा रहा है, ये देखिए डेढ़ इंच का पाइप है। और ये देखिए यहाँ पे टैंक कनेक्टर बाल वाल यूनियन देखिए यहाँ पे लगा हुआ है, उस तरह से उधर दो एल्बो लगा के देखिए आगे ये निकल रहा है। चलिए आइए दिखाता हूँ। अरे यार ये तो बड़ा रिस्की है, कहाँ पे हाथ लगाऊँ, चलो इधर से बढ़िया से बनाना चाहिए था, आराम से आना। हाँ चल रहा हूँ, आ जाओ, पकड़ूँ क्या? देखिए दोनों टैंक वहाँ दिखाई दे रहा है। थम्सअप वाला जो बॉटल है देखिए एयर पाइप में मैं डाल दिया हूँ। आइए अब मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए वो जो लाइन है ना, जो थम्सअप वाला जो लाइन है, ये देखिए थम्सअप वाला लाइन यही है, डेढ़ इंच का पाइपलाइन है। ये देखिए यहाँ से आ रहा है घूम के, उसके बाद अब यही लाइन देखिए टी लगा के उधर आगे भी ले गया है, ठीक है। ये बहुत दूर तक जा रहा है ये वाला पाइप, और यहाँ से फिर ये इधर भी आ रहा है, ठीक है। ये देखिए यहाँ भी आ रहा है। और ये देखिए ये क्या किया है, यहाँ पे एयर पाइप दिया हुआ है, ठीक है। तो एयर पाइप दिया है सही है, लेकिन एयर पाइप देने का तरीका है। देखिए जब एक ही आउटलेट से आपको दो तरफ डाउन करना हो दो जगह पे, जैसे एक तो यहाँ पे डाउन हो रहा है, देखिए सबसे सही और सटीक तरीका ये है जहाँ से पाइप आपका डाउन हो रहा हो एयर पाइप को खड़ा करना चाहिए। लेकिन देखिए यहाँ पे ये कामचोरी मेहनत ना करना पड़े, उसकी वजह से तोड़ फोड़ ना करना पड़े, उसकी वजह से ये एयर पाइप को ये डाल दिया यहाँ पे, ठीक है। जबकि ये थोड़ा सा मेहनत किया होता, यहाँ पे पाइप को कट करता, सॉकेट डालता और टी लगा के ये सीधा खड़ा हो जाता। लेकिन देखिए यहाँ पे इस तरह से किया गया है, एयर पाइप अपना यहाँ पे खड़ा है। तो चलो जो भी है खड़ा है अच्छी बात है, लेकिन जो मैं आपको दिखा के लाया हूँ टैंक के पास ना थम्सअप वाला बॉटल, उसको बंद करना है। अगर वहाँ भी खुला रखेंगे यहाँ भी खुला रखेंगे तो देखिए जब पानी जब फ्लो होता है ना, पानी जब फ्लो होगा, एक एयर पाइप वहाँ पे है एक यहाँ पे है, जब वहाँ से यहाँ तक आएगा ना, इधर से एयर लेगा नीचे जाएगा और तुरंत इसके इस एयर से और उस टंकी के पास जो एयर पाइप है, इन दोनों के बीच तुरंत एयर आएगा, तुरंत एयर आएगा। बहुत ही सिंपल और सटीक तरीका है, तत्काल एयर आएगा। इसलिए कभी भी दो एयर पाइप वहाँ पे नहीं डालना है आपको किसी भी लाइन में। जब जहाँ पे दो जगह पाइप डाउन हो रहा हो आपका, तो आपको क्या करना है, एयर पाइप को एक तो यहाँ पे खड़ा कर देना है और एक जहाँ से डाउन हो रहा है दूसरी तरफ वहाँ पे खड़ा करना है, ठीक है। और अगर सीधा लाइन है तो सीधा जो, जैसे ये देखिए ये पाइप यहाँ से अभी तक सीधा है, ठीक है, तो इसके बीच में दो नहीं डालना है, एक डालना है। यहाँ पे एक डाला है, ये सही है, इसलिए वहाँ पे मैं थम्सअप वाला बॉटल लगा दिया हूँ। अब इसका प्रेशर मैं दिखाऊंगा। थम्सअप वाला बॉटल लगाने का रीज़न ये है कि अगर हमको ये एयर पाइप बंद करना हुआ तो वो बॉटल को निकालना नहीं है, बस ऊपर से होल कर देंगे, वो पूरा प्रॉपर काम करेगा। एयर पाइप लगाने का यही तरीका है, ठीक है। अब एयर पाइप को एक ही जगह पे देना है, अगर दो तरफ आपका पाइप डाउन नहीं हो रहा है तो एक ही जगह देना है। और सबसे सही तरीका देने का, जहाँ से पाइप आपका डाउन हो रहा हो वहीं पे खड़ा कीजिए, प्रेशर में कभी भी कोई दिक्कत नहीं आएगा। नीचे का प्रेशर मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए लाइन यहाँ पे आ रहा है डेढ़ इंच वाला, ऊपर से देखिए ऊपर से आ रहा है यहाँ पे, और एयर पाइप वहीं पे खड़ा हुआ है जो मैं दिखाया हूँ दूसरा वाला, ठीक है। देखिए थम्सअप लाइन है और ये देखिए यहाँ पे बाल वाल लगा है, ऑन करके दिखाता हूँ। देखिए ऑन कर दिया मैं और अभी देखिए एयर यहाँ पे निकल रहा है। एयर निकलने के बाद देखना है मुझे कि यहाँ पे एयर नहीं आना चाहिए कंटिन्यू। तो अभी भी देख सकते हैं एयर ख़त्म नहीं हुआ है, ठीक है। थम्सअप वाला वाटर लगाने के बाद भी नहीं ख़त्म हुआ। अब दूसरा तरीका अपनाना पड़ेगा, कैसे होगा चलिए आइए मैं बताता हूँ। अब देखिए वापस फिर से मैं आ गया हूँ। देखिए एयर पाइप मेरा वहाँ पे दिख रहा है, पाइपलाइन जो है गलत तरीके से घुमाया गया है, इसलिए प्रेशर में दिक्कत आ रहा है। पाइपलाइन बहुत ज़्यादा लंबा है, देखिए मल्टीपल कनेक्शन एक ही पाइप में जोड़ दिया है, बस इसीलिए ये दिक्कत आ रहा है। ये देखिए पाइपलाइन यहाँ से घूम के आ रहा है, एयर पाइप तो आपने देख लिया, देखिए यहाँ पे आ रहा है। और ये देखिए दो लाइन इधर जा रहा है तो दोनों में टी लगा के गया हुआ है पाइपलाइन। जबकि जब पाइपलाइन बहुत ज़्यादा लंबा हो ना, ज़्यादा दूर लेके जाना हो तो इसको सीधा सेपरेट लाइन डालना चाहिए। सेपरेट लाइन डालिए, कभी भी दिक्कत नहीं आएगा। बस ये इसीलिए दिक्कत आ रहा है। अभी ये जो लाइन है सीधा घूम के वहाँ पे जा रहा है, जो मैं प्रॉब्लम जहाँ पे दिखाया हूँ, जहाँ पे एयर आ रहा है, वाल वाल को खोला हूँ, देखा आपने एयर आ रहा था। तो ये लाइन देखिए यहाँ से बहुत दूर तक जा रहा है, काफ़ी लंबा गया हुआ है, ये आप देख सकते हैं आगे तक जा रहा है वहाँ पे। फिर वहाँ से घूम के देखिए वहाँ पे वो जो फाइबर वाला सेट दिख रहा है, ठीक है, वो Bathroom वाला एरिया वहाँ पे ही डाउन किया गया है। तो ये ये गलत है, उसका लाइन यहाँ पे सेपरेट डालना चाहिए। देखिए अभी मैं क्या करूँगा इसको सॉल्व करने के लिए, ये वाला यहाँ से कट होगा, ठीक है, ये यहाँ से कट होगा, उसके बाद ये जाके सीधा टैंक में कनेक्ट होगा, सेपरेट लाइन डालना पड़ेगा, तब जो है एयर वाला प्रॉब्लम ये सॉल्व होगा।